एक बार फिर जब मुगी सड़के सुनसान हैं, किसीने सोचा नहीं था कि दुबारा से इसी तरीके से ये विरानी देखनी पड़ेगी लेटन गवर्ण मनोद सिना ने आज अनाउंस किया कि आज शाम आठ बजे से लेकर मंडे सुभा छे बजे तक कम्प्लीट कर्फ्यू रहेगा, दुकाने बंद होंगी, इस्टाइश्मेंट्स बंद होंगी, आप देख सकते हैं कि मैं इस समय कजशोनी चोक में हूँ, जिस चो कर रहे हैं कर्फ्यू को एंफोर्स करने का और इस समय गाले भी बहुत कम चल रहे हैं, जो गाड़ियां चल भी रही हैं, वो लोग हैं जो अपने घरों के तरफ वापस जा रहे हैं, ऐसे में कोविड-19 कर्फ्यू को अनाउंस करने के बाद कई सारे लोगों की ये परिशान से हुई, उन्होंने श्रेट लाइन को ये बताया कि मैर्जिस का जहां तक तालूख है, मैर्जिस के फंक्शन के लिए मैर्ज के कार्ड को कर्फ्यू पास की तरह देखा जाएगा, और जो लोग हैं वो मैर्ज फंक्शन अटेंड करने के लिए जा पाएंगे, लेकिन उसमे मैर्ज फंक्शन जो है, वो दस बजे, जो स्टैंडल प्रोसीजर है, क्योंकि दस बजे के बाद नाइट कर्फ्यू लगता है, दस बजे तक वो फंक्शन जो है, वो खत्म हो जाना चाहिए, और शाथी में ये भी उन्होंने कहा कि प्रेज का जहां तक तालूख है, जो पि कचिशोनी में, आप देख सकते हैं, कि यहाँ पर कुद्टे जो हैं, वो जमा हैं, लेकिन लोग जो हैं, वो सड़कों के ओपर नहीं हैं, प्रिस कर्मी यहाँए, कर्फ्यू को एंखोर्स करने के लिए, लेकिन जितना बिजी ये चोक होता था, जितना रश इस चोक में यह से करोना कर्फ्यू जो है शुरू हो चुका है कल पूरा दिन मार्किट बंद रहेगी कल पूरा दिन सब कुछ बंद रहेगा और कारण सिर्फ एक कारण कोविड नाइंटीन की सेकिंड वेव जिसके कारण इन दो दिनों में लगभग 36 मौते हुई है कोविड की वो सेकिंड व देख लिए कि कोई अगर निकलता है उसको बोल दिया जाए कि आप वापिस घर की और चले जाए ऑटो चालक यहां पर जो है मोजूद है अपने अपने ऑटो छोड़ का यहां पर भर जा चुके हैं क्यूंकि उन्हें भी मालूम है कि आट बजे जो है वह कर्फ्यू लग ग कि यहां पर कर दी गई है और पुलिस कर निया गया था एकदम से कि आरज राज से कर्फ्यू लग जायेगा तीन घंटे में ही यहां देश्ट की और आप देख रहे हैं कि जो लोग जिने बात में ़लूम का ऐख... वो भी अपने धरों की ओर जा रहे हैं। और पुलिस कर्मी भी लोगों को है कि प्लीज आप अपने घरों में जाएं। जो लोग घरों तक नहीं पहुंचे हैं . कलने की इजाज़त दे रहे हैं ताकि वो भी अपने घुरों में जा सके लेकिन जादतर क्योंकि सोचल मीडिया का जबाना है जादतर लोगों में इन्फोर्मिशन पहुंच चुकी थी कि कोविड का जो है कर्फियो लगना है अब कल की जहां तक बात है क्योंकि का संडे है संडे को संडे मार्किट्स अलग अलग बजारों में लगती थी और संडे के दिन बहुत ज़ादा रश आपको जमू के हर एक एरिया में देखने को मिलता था लेकिन अब एक 34 आर लागडाउन जो अनौन्स किया गया है उसके बाद कल भी इसी तरीके से सरकों पर आपको सु कुछ लोग हैं जिने अभी भी जो है अभी भी नहीं मालूम है कि कोविट का लॉगडाउन लग चुका है कर्फ्यू लग चुका है तो उन लोगों को भी पुलिस कर्मी बता रहे हैं अब देख सकते हैं पुलिस कर्मिया पर हर एक को समझा रहे हैं कि अब कर्फ्यू लग हैं और आज भी मौते जो हैं कोः 19 के कारण लगभग 15 मौते जो हैं के कारण हुई है जिनमें से 7 मौते जमूं डिविजन से हुई है और 8 मौते कि उश्मी डिविजन से हुई है आरव kaç मुसाफिर हैं जिनके घर दूर है आज के दिन क्योंकि इंस्टेंटली और निकाला गया था तो पुलिस कर्मी उन्हें मदद कर रहे हैं उन्हें जाने दे रहे हैं ताकि वो अपने घर पहुंच सके लेकिन और इसमें प्राइम मिनिस्टर ने भी साफ तोर पर ये कहा है कि जो जहां पर है वो वहीं पर रहे एक जगा से दूसरी जगा जानी की जरूरत कोई भी नहीं है और उसके इलावा भी बाकी बहुत सारे कदम उठाए गए हैं लेकिन आज सबसे ज़्यादा बड़ी इन्फरमेशन ये है कि तरावी जो है वो हजब मामूल जैसे हो रही है वैसे ही तरावी होगी लेकिन दसबे से पहले पहले तरावी खत्म करनी होगी औ उसको उस कार्ड को करफियो पास मान लिया जा जाएगा उसके इलावा जो लोग फॉस्पिनल जा गुए होगी बहुत करड होगी फुम्हों कर दो अगर आपका को परेजन किसी हऊपितल में एड में तो उसके लिए जब आप पुलीस करभियों से बात करें आप उनको रॉ ने साथ ही में आपको यह पिता दें कि मैर्जिस की बात की तो गई है लेकिन मैर्जेक्स को अलाव किया है लेगिन उसमें भी जो नाइट कर्फ्यू की डाइक्षन थाशन हैं शर से पहले पहले आपको सभी फंक्षंट को समाप करना है आप को करना है कि दस बजे सभी फंक्शन्स खत्म हो जाए और आप घर की और पहुंच जाए साथी में यह जो कर्फ्यू लगाया गया है कोरोना कर्फ्यू इसमें यह भी कहा गया है कि जो एसेंशल गुड्स की दुकाने हैं वो खुली रहेंगी यानि कि आपको हड़ बढ़ाहट मे स्टॉक की कठा करनी की जुरत नहीं है कि मैं सारा कुछ अभी लेकर रख लेता हूं उसके बाद कुछ नहीं मिलेगा कल के दिन बेवी जो एसेंशल दुकाने हैं वो खुली रहेंगी लेकिन आप जो अपने घर से बाहर निकलेंगे तो आपको पुलिस कर्मी कोई रीजन ब बिलकुल फेक है ऐसा कुछ भी नहीं है उन लोगों तक बात पहुंचाने के लिए एक स्क्लियर मेसेज दिया गया है कि 34 आर लोकडाउन लगाने की जरूरत पड़ गई है एडमिस्टेशन को क्यूंकि कोविड-19 के केसे जो हैं वो काबू में नहीं आ रहे हैं ये लोगों करने के लिए कि लोग अगर ünफ्टेट भी है तो वह बाकियों को ना इन्फेक्च करें भीड में जाकर बिना मास के मास को ना के नीचे रखके और लोगों को एंफेक्ट हैं ये कोशिश की गया अद्मिस्टेशν के द्वारा औरेड़ी सभी एजूकेशन इंस्टिटूश जमुकश्मीर में बंद है, और अब जाकर ये फैसला 34 गंटे के लोगडाउन का लिया गया है, यह एंशॉर करने के लिए कि किसी ना किसी तरीके से ये जो इंफेक्शन फैलता ही जा रहा है, इसे रोका जा सके, तो आप लोगों से भी उजारिश की ये नजारा एक बार देख लें, ये कच्छानी चोक है, और आप देख रहे हैं, इसमय बिल्कुल एमटी है, ध्यान रखें कि आभी घर में बैठे रहें, अगर अभी तक भी आप तक इन्फर्मिशन नहीं पहुंची है, कोविड-19 कर्फ्यू की, दुबारा आपको बता दें, कि आज आत 8 बज तक ये कोरोना कर्फ्यू जो है, वो लगा रहेगा पूरे जम कश्मीर में,